दोस्तों नमस्कार, आपका VIMLA DEVI यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत है। आज हम आपको बताएंगे गोवत्स द्वादशी व्रत कथा और यह कब की जाती है। यह व्रत कार्तिक मास की कृष्ण पक्ष की द्वादशी को किया जाता है। इस दिन गाय बछड़े का पूजन का विधान है, या कहिए कि इस दिन गाय की पूजा करने का विधान है। पूजने से के बाद उन्हें गेहूं से बने पदार्थ खाने को देने चाहिए। इस दिन गाय का दूध व गेहूं के बने पदार्थों का प्रयोग नहीं करना चाहिए। कटे हुए फल का सेवन भी नहीं करना चाहिए तथा गोवत्स की कहानी सुनकर ब्राह्मणों को फल आदि देने का विधान है। कथा। बहुत समय पहले की बात है। पूर्व भारत में स्वर्णपुर नगर में देवदानी नाम एक राजा राज्य करता था। राजा के सीता और गीता दो रानियां थी। राजा ने एक भैंस और एक गाय बछड़ा पाल रखा था। सीता भैंस की देखभाल करती थी और गीता गाय के बछड़े की देखभाल करती थी। गीता बछड़े पर पुत्र के समान रस बरसाती थी। एक दिन भैंस ने चुगली कर दी कि रानी गीता मुझसे ईर्ष्या करती है। ऐसा सुनकर सीता ने गाय के बछड़े को मारकर गेहूं के ढेर में छुपा दिया। राजा जब भोजन करने बैठे तब एकाएक मांस की वर्षा होने लगी। महल के अंदर चारों ओर रक्त और मांस दिखाई देने लगा। भोजन की थाली में खाने की जगह मलमूत्र हो गया। राजा की समझ में कुछ नहीं आया। तभी आकाशवाणी हुई कि हे राजन, तुम्हारी रानी सीता ने गाय के बछड़े को मारकर गेहूं में के ढेर में छिपा दिया है। कल गोवत्स द्वादशी है। तुम भैंस को राज्य के राज्य से बाहर करके गोवत्स की पूजा करो। तुम्हारे तप से बछड़ा जिंदा हो जाएगा। राजा ने ऐसा ही किया। जैसे ही राजा के मन से बछड़े को याद किया, वैसे ही बछड़ा गेहूं के ढेर से निकल आया। यह देख राजा प्रसन्न हो गया। उसी समय से राजा ने अपने राज्य में आदेश दिया कि सभी लोगों के लिए गोवत्स द्वादशी का व्रत रखना अनिवार्य है। तो आपके गोवत्स द्वादशी की हार्दिक शुभकामनाएं। धन्यवाद।